आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। नवरात्रि के उपलक्ष्य में आपके लिए लेके आए हैं नौ नग nifty के। आज है नवरात्रि का सातवां दिन और ये व्रत हम माता काल रात्रि के लिए बनाते हैं। इनका माना जाता है कि हमारे आसपास अगर कोई बुरी चीज फटकती है तो ये माता उनसे हमारी रक्षा करती हैं। इनको प्रसन्न करने के लिए आज गुड़ का प्रसाद रखा जाता है सातवें दिन। चलिए चलकर शुरुआत करते हैं। हम किस सेक्टर के लिए आपके लेके आए? हम लेके आए बैंकिंग सेक्टर का एक और नग, State Bank of India, भारतीय state bank, one of the largest bank in the world. इस बैंक में इतने अकाउंट खुले हुए हैं कि अगर आप टॉप फोर कंट्रीज की पॉपुलेशन ले, डेवलप कंट्रीज की, उससे ज्यादा हमारे अकाउंट इन्होंने खोले हुए हैं। इनके कस्टमर देखेंगे तो 45 करोड़ कस्टमर हैं, बाईस हजार ब्रांचेस हैं, तेईस परसेंट मार्केट शेयर है और साथ-साथ में इनका जो डिपॉजिट का एडवांस जाता है वो बीस परसेंट का मार्केट का है। तो एक पांचवा हिस्सा मार्केट का जो लोन दिए जाते हैं वो State Bank of India से दिए जाते हैं। तो उस हिसाब से ये मस्ट हैव है आपके लिए लॉन्ग टर्म की दृष्टि से stock. अगर हम होम लोन की बात करें तो देखिए इनके होम लोन अप्रॉक्सीमेटली यहां पर दस प्रतिशत फीसदी बढ़े हैं, जो बहुत अच्छी बात है। होम लोन रिटेल सेगमेंट का बहुत बढ़िया लोन रहता है। ऑटो लोन जो कि कार सेगमेंट रहता है उसमें भी पांच परसेंट का इजाफा आया है और पर्सनल लोन काफी तेजी से बढ़ रहे हैं, बत्तीस परसेंट। लोग बाग हमें सुनने में आ रहा है पर्सनल लोन ले लेकर शेयर खरीद रहे हैं। दोस्तों आपको एक बात बताना चाहता हूं इस वीडियो के माध्यम से, Stock market में पैसा वही लगाइए जो आपका खुद का है और तीन साल तक आपको उस पैसे की जरूरत नहीं है। State Bank of India, यहां पर भारत के रिमोटेस्ट एरिया में अगर कोई ब्रांच मिलेगी तो State Bank of India की मिलेगी और आज से नहीं दस साल पहले से भी। State Bank of India अगर हम देखें तो one of the biggest bank in the world है यहां पर, और अब क्वार्टर फोर भी काफी स्ट्रांग आने की उम्मीद लग रही है। इसमें डिपॉजिट काफी तेजी से बढ़े हैं at the rate of fifteen percent. Customer expansion हो रहा है, यहां पर कंजम्पशन थीम बहुत तेजी से बढ़ रहा है, जिसके चलते हुए SBI के कार्ड्स, क्रेडिट कार्ड इंक्लूडेड और साथ साथ में डेबिट कार्ड पे काफी ज्यादा ट्रांजैक्शन हो रहे हैं। तो इनके जो SBI के सीनियर एग्जीक्यूटिव है उन्होंने कहा है कि आगे आने वाले फाइनेंशियल ईयर में दो डिजिट की डबल डिजिट ग्रोथ की बात कर रहे हैं और एडवांस करीब तेरह दशमलव पांच प्रतिशत ग्रो करने का टारगेट रखा हुआ है उन्होंने आगे आने वाले समय के लिए। तो यहां पर एक्सिस बैंक सिक्योरिटी ने इसको बाय की रेटिंग दी है और इसका टारगेट सात सौ बीस रुपए का बताया है। यहां से आगे करंटली पांच सौ रुपए के आसपास ये चल रहा है। State Bank of India आपको पता है इसकी मार्केट कैप करीब चार सौ सत्तावन करोड़ हजार करोड़ की मार्केट कैप है। यहां पर इनके एमडी अश्विनी कुमार तिवारी जी ने। इनका कहना है कि यहां पर ओवरऑल पॉलिसीज बहुत अच्छी देखी हैं पिछले कई सालों से आरबीआई गवर्नमेंट के लिए, बट अब इन्फ्लेशन को फाइट करने के लिए इंटरेस्ट रेट बढ़ाना पड़ेगा and they will surely look into increase the rate if they are warranted. अगर आरबीआई बढ़ाता है तो ऑफकोर्स वो कॉस्ट इनको अपने रेस्पेक्टिव कस्टमर को भी बढ़ाना पड़ेगा। तो जो होम लोन है, अगर किसी को जल्दी फिक्स रेट वाला लोन लेना है तो आप जल्दी से करके अपना लोन ले लीजिए, वरना आगे इंटरेस्ट रेट बढ़ सकता है हाउस लोन के लिए, और भी कार और अदर लोन्स पर भी रेट बढ़ सकता है। देखिए, चाहे तो हमारे चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कर सकते हैं। अब जरा चलकर इसके लेवल देखते हैं, आज टेक्निकली क्या असर आ रहा है State Bank of India पर। बंद होते होते 516 का टारगेट पहुंच चुका है अब इसका। आज ये काफी अच्छे लेवल पर मिला है, फ्लैट रहा है ऑलमोस्ट, बट यहां पर देखिए करीब 0.2% के आसपास बढ़ा है। वॉल्यूम की दृष्टि से देखेंगे तो 1.35 करोड़ शेयर हैंड एक्सचेंज हुए हैं, जिसमें से 22% की डिलीवरी है। इसमें ट्रेडिंग ज्यादा होती है, इस बात को समझिएगा, इसलिए डिलीवरी थोड़ी कम रहती है। काफी heavy counter, heavily traded counter है, ट्रेडर्स का फेवरेट है पीएसयू बैंक के रेफरेंस में। आज अगर देखें तो इसने काफी अच्छा प्रस्तुतिकरण किया है। यहां पर अपना जो सपोर्ट ले रहा था नीचे के लेवल पर, यहां सपोर्ट लिया, फिर यहां सपोर्ट लिया, अब ये इंक्लाइन लेवल पर पहुंचता जा रहा है और हमारे हिसाब से ऊपर का लेवल 550 के आसपास ये पहुंचने का बहुत जल्दी अचीव करेगा आने वाले समय में। तो ये एक अच्छी पेशकश है, आप चाहें तो इसको अपने पोर्टफोलियो में ऐड करके रख सकते हैं। ये एक लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही बढ़िया ग्रोथ स्टोरी बनेगी आपके लिए। अगर यहां पर बुलिंजर बैंड को देखें तो बुलिंजर बैंड के लोअर हिस्से से देखिए कितना अच्छा 440 से लेकर सीधा 516 के लेवल पहुंच गया है। बहुत अच्छा बाउंस बैक दिखाया है इसने, रेजिलियंस दिखाया है अपना। यहां पर सुपर ट्रेंड बाय सिग्नल जनरेट कर रहा है। आरएसआई का लेवल 62 जो कि एक पॉजिटिव टेरिटरी में इसको लेके जा रहा है, अभी और ऊपर जा सकता है यहां से। अगर मैकडी को देखें तो पिछले 15 दिनों से इसने मैकडी ने बाय सिग्नल जनरेट करके रखा हुआ है यहां से, जब से 470।